Students, what we were doing? We were doing worksheet 4 of unit 5. Question number one और क्वेश्चन नंबर टू हम कर चुके हैं। एक बारी बेटे आपको मैं दोबारा से रिवाइज करवा देती हूँ सो that आपका जो कॉन्सेप्ट है वो दोबारा से रिकॉल हो जाए। ओके, उसके बाद हम फर्दर इस वर्कशीट को कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे आपको डेसिमल नंबर गिवन है और डेसिमल के बाद कोई भी डिजिट आपको गिवन है बेटा, उसकी प्लेस वैल्यू पूछी गई है। जो भी डिजिट की प्लेस वैल्यू पूछी गई है वो आपको यहाँ पे फिल करनी है। ठीक है, ये आपको यहाँ पे प्लेस वैल्यू बतानी है डेसिमल वाले पार्ट की। जैसे कि मेरे पास ये डी पार्ट है 908.007। अब यहाँ पे आपको बतानी है सेवन की प्लेस वैल्यू। अब आपको पता है पॉइंट जीरो ये पहला है, पहली प्लेस है, तो पॉइंट जीरो ये कौन सी प्लेस बनेगी बेटा, टेंथ, उससे नेक्स्ट वाली हंड्रेड और ये वाली थर्ड प्लेस थाउजेंड। तो इसी की प्लेस पूछी गई है, लिखा गया है यहाँ पे seven is in the dash place, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, थाउजेंड। ओके, और इसको जो जो लेफ्ट वाला पार्ट है बेटा उसको हम कैसे रीड करते हैं, वंस, टेंस, हंड्रेड, और डेसिमल वाले पार्ट को tenth, hundred, thousand. Okay, question number two देखिए, complete each of the following. बेटा एक्सपेंडेड फॉर्म में आपको लिखना है। अगर एग्जाम में आपके पास ये क्वेश्चन आएगा तो ऐसे नहीं लिखा होगा कि complete each of the following, ऊपर लिखा जाएगा एक्सपैंड द या एक्सपैंड द नंबर या फिर write in the expanded form, ये लिखा जाएगा। ठीक है, तो देखिए इसको कैसे एक्सपैंड किया गया है, 19.892। तो आपको पता है बेटा, पहले आप वंस प्लेस, पहले आप टेंस प्लेस को बताओगे जो क्या है, वन है। ठीक है, वन के बाद आपके पास कौन सी डिजिट आ रही है, नाइन। लेकिन हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी डिजिट आए, लेकिन हमें जो टेंस प्लेस बतानी होती है बेटा, उसके बाद वाली डिजिट्स क्या हो जाती हैं, जीरो। ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा, राइट। उसके बाद नाइन, नाइन के बाद कोई भी डिजिट प्रेजेंट नहीं है, डेसिमल वाला पार्ट आएगा, तो नाइन को आपने अकेला लिखना है। ठीक है, ये खाली लिखा जाएगा क्योंकि कोई भी डिजिट प्रेजेंट नहीं है। देन प्लस पॉइंट एट को हम लिख सकते हैं एट बाय टेन। ठीक है, यही आएगा एट बाय टेन क्योंकि टेंथ प्लेस है। Okay, plus nine, nine by hundred, तो इसको हम क्या लिखेंगे, nine by hundred plus two जो है वो थाउजेंड प्लेस पे है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, two by thousand. Okay student, इसी तरह से बेटे अगले वाले पार्ट्स भी ऐसे ही होंगे। मैंने आपको एक बारी क्विक रिवाइज करवा दिया है ये। अब आप क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आइए, write in the expanded form. ये भी एक्सपेंडेड फॉर्म है और ये भी एक्सपेंडेड फॉर्म है, लेकिन इसको वर्ड में लिखा गया है और इसको नंबर्स में लिखा गया है डिजिट फॉर्म में। ओके, ये न्यूमरल फॉर्म है और ये वर्ड फॉर्म है। ओके स्टूडेंट, अगर बेटे क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा तो इस, अगर ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपने क्या करना है, अगर आपको लिखा गया क्वेश्चन में कि write in the expanded form in the numeral form, ठीक है, ये लिखा जाएगा कि आपने न्यूमरल फॉर्म में शो करना है, तो आप इसको इस तरह से आंसर देंगे, इस तरह से आपने करना है। अगर न्यूमरल फॉर्म नहीं लिखा है, सिंपल एक्सपेंडेड फॉर्म ही लिखा है और कुछ भी गिवन नहीं है, तो आपने इसको वर्ड फॉर्म में चेंज करना है। ओके, ये दोनों के दोनों एक्सपेंडेड फॉर्म्स ही हैं और दोनों करेक्ट हैं, बोथ आर करेक्ट, और ये दोनों के दोनों सेपरेट अलग-अलग मेथड हैं, लेकिन इनका जो रिजल्ट बनेगा, जो नंबर बनेगा वो सेम होगा, डेसिमल नंबर सेम होगा, लिखने का तरीका अलग है दोनों का। ओके, देखिए अब स्टार्ट करते हैं। ए पार्ट 92.73, 9 को बेटा हमने 9 टेंस लिखना है, क्यों? क्योंकि ones tens, two ones place पे है, 9 टेंस प्लेस पे है, ठीक है, तो उसको हम 19 ही लिखेंगे, जैसे हम पहले कर रहे थे, अगले वाला नंबर 0 कर रहे थे, है ना, जैसे यहाँ पे हमने किया, लेकिन हम इसको क्या कर रहे हैं, वर्ड फॉर्म में लिख रहे हैं, तो 9 tens plus 2 ones, okay, then plus point के बाद क्या आ रहा है, पॉइंट सेवन, तो क्या लिखेंगे, plus seven tenth plus three hundred. Okay, अब ये देखो बेटा, इसको भी इसी फॉर्म में लिखा गया जैसे ये ऊपर न्यूमेरिक फॉर्म लिखी है या न्यूमरल फॉर्म लिखी है, ठीक है, तो दो तरीके से इसको किया गया है। तो आपने इसी तरह से क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, मैं एक बारी आपको करके दिखा देती हूँ। ये देखिए बी पार्ट, बी पार्ट में आपको गिवन है 14.657। तो आपने किस फॉर्म में करना है इसको, एक्सपेंडेड फॉर्म में, तो आप कैसे करेंगे, 1 को बेटा आपने 1 ही लिखना है, लेकिन कौन सी प्लेस है ये, वंस टेंस, तो यहां लिखेंगे टेंस प्लस 4, 4 को 4 लिखेंगे, कौन सी प्लेस है, वंस, तो वंस लिखना है, प्लस पॉइंट सिक्स, तो पॉइंट सिक्स को हमने क्या लिखना है बेटा, 6 को तो 6 लिखेंगे और उसके बाद टेनेथ, ओके, क्योंकि हम वर्ड फॉर्म में लिख रहे हैं। नाउ प्लस 5, 5 को हमने 5 लिखना है और प्लेस कौन सी है बेटा, hundredth, okay, plus seven, seven और ये कौन सी प्लेस है, थाउजेंड, ओके, ये है थाउजेंड प्लेस, हो गया। अब इसी को बेटे आपने किसमें लिखना है, न्यूमरल फॉर्म में, तो न्यूमरल फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे, 1 लिखा, अगली प्लेस क्या हो जाएगी, 0, क्यों, क्योंकि हमने सिर्फ प्लेस वैल्यू 1 की बतानी है।
प्लस फोर के बाद कोई डिजिट प्रेजेंट नहीं है तो फोर को फोर रहने देंगे। पॉइंट को हटाएँगे, प्लस लगाएँगे क्योंकि हम एक्सपेंडेड फॉर्म लिख रहे हैं, ओके, फैला के लिख रहे हैं, पूरे नंबर को खोल के लिख रहे हैं। सिक्स, अब बेटा पॉइंट सिक्स है, ये सिक्स नहीं है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? सिक्स बाय टेन। वर्ड में लिखते तो हम कैसे लिखते? सिक्स टेनेथ, और अगर हम इसको फ्रैक्शन में लिख रहे हैं वर्ड फॉर्म में तो कैसे लिखेंगे? Six by ten plus five, अगला फाइव ही है, five by hundred plus seven, seven by thousand. Okay बेटा, थर्ड प्लेस पे आ रहा है वन टू थ्री, यानी कि थ्री जीरोस लग जाएँगी। फाइव जो है वो सेकंड प्लेस पे है, यानी कि टू जीरोस लगेंगी। सिक्स जो है वो वन प्लेस पे है तो वन जीरो लगेगी। ओके, आई थिंक यहाँ पे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। इसी तरह से बेटा इसके सारे पार्ट्स हो जाएँगे। अब क्वेश्चन नंबर फोर पे आइए।